अब देखो, अगर तुम one piece के anime को फॉलो करते हो तो तुमसे ये बात नहीं छिपा हुआ है कि लूफी का गियर फाइव आने वाला है। मांगा में दिख चुका है, मांगा वाले रीड कर चुके हैं, लेकिन anime में कब आएगा, इस सवाल का जवाब जो है मैं आज के वीडियो में दूंगा। प्लस वहां पर जाने से पहले मैं कुछ बातें बताना चाहता हूँ। मेरा कल का वीडियो देखने के बाद कुछ लोगों को काफी ज्यादा मतलब ट्रिगर हो गए ज़ोरो फैंस। तो देखो यार, मेरा किसी फैन को जो है गुस्सा दिलाने का इरादा नहीं था। देखो, मैं उन बंदों में से नहीं हूं कि मैं किसी कैरेक्टर के ऊपर वीडियो बनाऊं तो सारी अच्छी बातें करके उस कैरेक्टर को पूरा ओवर हाइप्ड कर दूं और उसके फैंस को मतलब पूरा खुशी खुशी मतलब झूठ मूठ का तारीफ करके बढ़ा चढ़ा के सातवें आसमान में बैठा दूं। मैं उस तरह का बंदा नहीं हूं। जो चीजें दिखाई जाती हैं उस बेसिस पे मैं बात करना ज्यादा पसंद करता हूं। और देखो यही बात है, वरना मेरा किसी कैरेक्टर से पर्सनल हेट है नहीं। रहा बात मेरा फेवरेट कैरेक्टर कौन है, क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मेरा फेवरेट कैरेक्टर सांजी है, इस वजह से मैं जो है ज़ोरो की बुराई कर रहा था। मैंने कल के वीडियो में ज़ोरो का बुराई नहीं किया, जो ज़ोरो का दिखाया गया वही बात किया यार। लेकिन फिर भी अगर तुम्हें लगता है तो मैं बता देता हूँ मेरा फेवरेट कैरेक्टर कौन है। पूरे one piece में मेरा फेवरेट कैरेक्टर आकागामी सैंक्स है। एंड अगर तुम स्ट्रॉ हैट पायरेट्स में पूछो तो मेरा फेवरेट कैरेक्टर ज़ोरो है। सांजी मुझे ज्यादा कुछ पसंद नहीं है, लेकिन सांजी मुझे ठीक ठाक लगता है, पर ज़ोरो मुझे ज्यादा पसंद है because वो बैडस है। खैर वो सब बात जो साइड पे रखते हैं। इसके अलावा one piece के anime और मांगा ने कुछ रिकॉर्ड जो है स्थापित किए हैं 2022 में, उसको लेकर के भी बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो आते हैं one piece का मांगा को लेके। अगेन यार वो 2022 का सबसे ज्यादा नंबर वन मांगा बना और ये हम सबको पता है, ये ओडा का कमाल है। one piece का मांगा ऐसे ही हर साल नंबर वन आता रहता है। हाँ, कभी कभार बीच बीच में कोई कोई मांगा जो है चल जाता है यार, वो सब छोड़ो। इसके अलावा अगर हम बात करें one piece के anime को लेके, तो one piece का जो anime सीरीज है वो जो है 2022 का पूरे वर्ल्ड वाइड सबसे ज्यादा देखा जाने वाला शो बना, जिसे जो है 2022 के अंदर देखा गया। ये सारी बातें तो यार हो गई। क्या ये बात तुमको पता था? कमेंट बॉक्स में ये बताना मत भूलना। अब हम लोग आते हैं मेन मुद्दे पे, आखिर लूफी का गियर फाइव कब देखने को मिलेगा anime में? अब देखो, लूफी का गियर फाइव anime में दिख चुका है। one piece मूवी रेड का अगर तुमने क्लाइमैक्स वाला सीन देखा है तो वहां पर लूफी का गियर फाइव दिखा था। लेकिन one piece के anime सीरीज की अगर बात करने जाओ तो हाँ, लूफी का गियर फाइव इसी साल देखने को मिलेगा। अब देखो, लूफी का जो डेविल फ्रूट है अवेकनिंग होना स्टार्ट होता है one piece के मांगा चैप्टर 1043 के एंड वाले पैनल में। इसके बाद जो है हमें one piece के मांगा चैप्टर 1044 में उसका प्रॉपर लुक देखने को मिलता है और Luffy ka Devil fruit से रिलेटेड जानकारियां भी दी जाती हैं। अब देखो one piece का anime अभी कौन से चैप्टर को अडेप्ट कर रहा है, तो बता देता हूं one piece का anime अभी 1023 के आधे चैप्टर को अडेप्ट कर चुका है। और जैसा मैंने टू बी कंटिन्यूड के बाद जो है 30 सेकंड का वो जो नेक्स्ट एपिसोड के बारे में दिखाया जाता है उसमें देखा तो मुझे पता चला कि नेक्स्ट एपिसोड में जो है 1023 का जो बाकी का जो आधा चैप्टर बचा हुआ है ना उसको अडेप्ट करेगा। हो सकता है 1024 के कुछ एक्स्ट्रा पेजेस भी अडेप्ट करें। तो अगर तुम इन सब चैप्टर्स के बीच में फर्क देखो तो यार ज्यादा फर्क नहीं है, 20 चैप्टर्स का ही है। लेकिन एनिमेट तो भाई तो ही एनिमेशन कर रहा है ना, तो उसका तो रोज का धंधा है भाई, वो स्लो एनिमेट करेगा स्लो पेसिंग के साथ। तो इस हिसाब से अगर हम लोग देखने जाएं तो फिर भी 1070 से 1080 एपिसोड के अंदर ही हमें गियर 5 दिखा देगा। और हाँ, ये इसी साल आने वाला है। अब देखो बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि आखिर ये 20 चैप्टर के अंदर क्या दिखाया जाएगा। तो देखो 20 चैप्टर के अंदर ना ये बहुत सारी चीजें दिखाई जाने वाली हैं और उसको anime में अडेप्ट किया जाएगा। प्लस पूरा का जो इतना भी है जो चैप्टर है ना, अब खाली एक्शन भरा हुआ है, तो एक्शन भरा हुआ तो भाई एनिमेशन तो और ज्यादा स्लो होगा, क्योंकि एनिमेट एक्शन वाला कुछ एक्स्ट्रा चीजें भी ऐड की जाती है, इस वजह से स्लो होना तय है। तो हाँ यार, अभी बहुत सारे फाइट्स जो है दिखाना बाकी है, जैसे Zoro vs King का फाइट, क्वीन वर्सेस सांजी का फाइट, और किस तरह से ये दो कैरेक्टर्स यार पावर अप करेंगे वो भी देखना बहुत मजा आएगा। इसके अलावा इनुरासी वर्सेस जैक का बचा हुआ है, नेकोमोमोसी वर्सेस पेरेस्पेरो का बचा हुआ है। इसके अलावा अगर हम जाएं तो फुक्रोकोजी वर्सेस राइजू का फाइट बचा हुआ है, काइडो और यामाटो दोनों फाइट कर रहे हैं वो खत्म नहीं हुआ है, जो कि बहुत जल्द खत्म होने वाला है। इसके अलावा Law and Kid versus Big Mom का फाइट भी बचा हुआ है। फिर यार देखने जाए तो किलर वर्सेस बेसल हॉकिंस का भी फाइट बचा हुआ है, प्लस एक्स ड्रैक और ईजू का भी फाइट होना है, जो कि अभी तक मतलब दिखाया नहीं गया, सेटअप नहीं किया ओडा ने, वो आने वाला टाइम पे दिखा देंगे, चिंता मत करो। तो ये सारी चीजें होना बाकी है। और हाँ, अभी मैं स्पॉइलर नहीं दूंगा क्योंकि एक बंदा है जिसे तुम सब सोच रहे होगे कि वो मर गया, लेकिन वो बचा हुआ है, वो रिटर्न आएगा और उसको काटना भी बाकी है। तो इतनी जल्दी खत्म नहीं होने वाला, बहुत लंबा चलेगा। तो हाँ, पूरा एपिसोड जो है ना, आने वाले एपिसोड पूरा एक्शन भरा हुआ है। और मेरा को यार सच बताऊं तो Big Mom versus Kid and Law का जो फाइट है ना, वो बहुत मजा आया था। तो वो वाला जब एनिमेट होगा ना, बहुत मजा आएगा। और चिंता मत करो, अब से मैं एनिमे वॉचर्स के हिसाब से भी वीडियो बनाना चालू कर दूंगा और मांगा रीडर्स के हिसाब से भी वीडियो आएंगे। अब देखो ज़्यादा कुछ तो है नहीं बात करने के लिए, यही वीडियो में था। और तुमको अगर कुछ कमेंट करना है तो वो तुम कर सकते हो, लाइक सब्सक्राइब वाले फॉर्मेलिटी पूरा कर देना अगर तुम सब one piece के वीडियोस देखना चाहते हो तो। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो करो यार, 1000 फॉलोअर्स करवाओ, होने वाले हैं, थोड़े से ही बचे हैं। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।